Hello everyone, welcome back to your channel guys. कैसे आप सब? होप करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। गाइस, फाइनेंशियल अकाउंटिंग और लॉ एंड एथिक्स के बाद अब मैं आपके लिए लेके आया हूँ directtax की Certified copies, जो कि CMA inter group 1 का पेपर नंबर 7 है और ये भी रिसेंट एग्जाम जो हमारे हुए हैं जून 23 टर्म के हैं। ठीक है, तो स्टार्टिंग करते हैं। सबसे पहले देखो, आपको कुछ इस तरह से Certified copies आप, आपकी मिलेगी। ठीक है, इस तरह से मिलेगी और मार्किंग देख लो कैसे, पहले क्वेश्चन में 16, फिर 4। हम पर्टिकुलर हर एक क्वेश्चन को सही से चेक करेंगे, सही से देखेंगे कि, अ, कैसे मार्किंग हुई है, फिर उसी हिसाब से यहाँ देखेंगे कि पहले में देखो 4 पार्ट होते हैं, तो पहले के ए का फर्स्ट पार्ट में 6 5 ऐसे ऐसे आपको पार्ट्स में भी बताया है और टोटल भी करके यहाँ पे लास्ट में 34 नंबर दिखाया है। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं answer to question number first. ठीक है, अब ये क्वेश्चन पेपर भी है मेरे हाथ में, तो क्वेश्चन पेपर में देखो ये है क्वेश्चन। ठीक है, ये रहा क्वेश्चन, पर क्वेश्चन वगैरह मैं आपको बताऊंगा, फिर उसके बाद ये बताऊंगा, काफ़ी वीडियो, अ, बड़ी हो जाएगी, इसलिए आंसर पे हम बात करते हैं कि आंसर आपको कैसे प्रेजेंट करना है। तो आप सीधा लिख सकते हो कि आंसर टू क्वेश्चन नंबर 1 का ए पार्ट और पहले का सी, ठीक है, उसके बारे में डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, सीधा लिख दो पहले का सी, दूसरे का बी, तीसरे का सी, चौथे का डी, ऐसे आप सीधा लिख सकते हो। ठीक है, फिर वही बी पार्ट आ जाता है हमारा। बी पार्ट हमारा किस चीज़ का आता है, मैच द फॉलोइंग। एक सेकेंड, ये देखो, ठीक है, बी पार्ट ये रहा। ठीक है, तो आपको इसके अंदर ये नहीं लिखना कि पहले का ए है तो फिर 5 लाख लिखना है, नहीं, पहले का डी है, मान के चलो पहले का डी है, ठीक है, तो उसके आगे की चीज़ें लिखने की जरूरत नहीं है, बस इतना आप लिख सकते हो, आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, इस बच्चे को पूरे 5 में से 5 मिले हैं। ठीक है, फिर बात करते हैं हम सी में। ठीक है, सी में देखो ये आंसर है, जो है ट्रू है तो ट्रू लिखो, फॉल्स है तो फॉल्स लिखो। ठीक है, सिंपली आपको ऐसे करना है। फिल इन द ब्लैंक्स में आपको जो भी उसने पूछा है वो सिंपल सा आपको बताना है। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन में 16 मिले हैं, 6 5 3 2 टोटल करके। ठीक है, यहाँ पे आप इसके थ्रू भी देख सकते हो और बोल सकते हो कि रीचेकिंग वगैरह के लिए, लेकिन फिर आरटीआई से आता है ये Certified copies. ठीक है, तो तब तक तो वैलिडिटी ख़त्म हो जाएगी आपकी रीचेकिंग की। ठीक है, तो ये बेसिकली Certified copies है जो कि, अ, आरटीआई के थ्रू आती है। ठीक है, तो ये देखो पहले में 16 मिले हैं। अब हम बात करते हैं next answer to question number 2 का ए पार्ट। ठीक है, सिंपली आपको ऐसे लिखना है, रेजिडेंट है जो भी पूछा है वो सारी चीज़ें पर्टिकुलरली आपको बतानी है। ठीक है, आप इससे ये चीज़ें सीख सकते हो कि, अ, डीटी के पेपर में कैसे चेकिंग होती है, कैसे क्या लिखना होता है। इस बच्चे ने जैसे ये लिखा है, पहले में जो चीज़ गलत है उसको तो काट दिया है, ठीक है, जितना पार्ट सही था उसको चेक करके सही दिया है। ठीक है, नॉन रेजिडेंट के पार्ट में देखो एक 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 पॉइंट वाइज, मतलब स्टेप वाइज मार्किंग भी मिलती है इसमें। ठीक है, जैसे आप प्रेजेंटेशन दोगे। ठीक है, तो टोटल इसको कितने मिले हैं, 4 नंबर इसमें। ठीक है, तो आंसर टू क्वेश्चन नंबर 2 का ए, अब ये देखो 2 के ए में कितना मिला है, 4। ठीक है, अब वही बी पार्ट में 0 है तो टोटल कितना, 4 मार्क्स।
ठीक है। अब ये तो चलो पूरा गलत है। फिर हम इस पे आ जाते हैं, answer to question number eight का ए। एट क्वेश्चन हमारा सीधा सा होता है शॉर्ट नोट्स का, ठीक है। शॉर्ट नोट्स में आपको एक एडवाइस दूंगा, तभी आप करना जब आपको लगता हो कि हाँ चार या तीन, मतलब चार में से जो भी है मेरे दो तीन ऐसे क्वेश्चन है जो मैं पक्का वही चीज़ें लिख सकता हूँ, तभी आप करना, वरना आप सेम एज इट इज़ लिखोगे तो फुल बिल्कुल नहीं मिलेंगे आपको, ठीक है। बहुत कम चांसेस होते हैं कि चेकर आपको पूरे नंबर देता है, ठीक है। कुछ ना कुछ शॉर्ट नोट्स में काट लेते हैं, प्रैक्टिकल में ही नंबर मिल पाते हैं, ठीक है। और प्रैक्टिकल क्योंकि एक जो चेक करने का जो तरीका होता है, एक मेंटलिटी होती है कि अगर पेपर कॉस्ट अकाउंटिंग का है या डीटी का है तो इसमें थ्योरी बच्चा लिख रहा है, तो मतलब ये सब चीज़ें होती है, ठीक है। बहुत कुछ सोच समझ के इंसान मतलब चेकर वो चेकिंग करके नंबर देता है अपना, ठीक है। अब answer to question number eight का ए देखो, ठीक है, इतना लिख रहे हो आप, आपको ज़ीरो मिल रहा है, क्या फ़ायदा, ठीक है। आता है तभी लिखो, वरना कोई फ़ायदा नहीं है। अब एट का बी, ठीक है, एक नंबर यहाँ मिले, एक नंबर यहाँ मिले, ठीक है। ये देख लो, पेन इज इलेवन डिजिट, ठीक है। तो गलती जहाँ होती है वो कट जाती है, यहाँ पे टेन डिजिट होता है, ये बच्चे ने इलेवन लिखा है। चलो आंसर टू क्वेश्चन एट का डी, एट का डी है तो आपको ऐसे प्रेजेंटेशन करना है। अब जो देखो जो चीज़ें गलत है उसको गलत ही कर देगा वो, ठीक है, जीरो नंबर देगा लास्ट में। अब अगर आपका कोई चीज़ सही है तो स्टेप वाइज मार्किंग है, देखो दो चालीस, हर हर चीज़ों पे टिक मार देगा वो, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ छोड़ देगा, सब कुछ चेक करेगा वो, हाँ ठीक है ठीक है, जहाँ गलती हो। अब ये नहीं है, अब कुछ बच्चे ऐसे होते थे ना, बोलते थे कि लास्ट में हमारा आंसर मैच नहीं होगा तो क्या होगा। ये देखो जितना जो सही है उस हिसाब से भी मार्किंग मिलती है, ठीक है। एक नंबर यहाँ, एक नंबर यहाँ, ये चीज़ गलत है तो जीरो, ठीक है। फिर लास्ट में जाके आपको टोटल टू मार्क्स यहाँ पे दिए हैं, ठीक है। तो ऐसे चेकिंग होती है, ये मत सोचना कि आंसर लास्ट का आ, कितनों का तो अभी आ, देख के ही पता चल गया होगा कि हाँ कितने स्ट्रेस रिलीज हो गए होंगे अभी कितनों को देख के, आंसर शीट देख के ही कितनों को अभी अच्छा लगा होगा कि हाँ हमें तो लगता था कि लास्ट में पूरे नंबर कटते होंगे, लेकिन नहीं, स्टेप वाइज मार्किंग होती है, ठीक है। कितने बच्चे इंस्टीट्यूट पे सवाल उठाते हैं, तो ये देख लो ऐसे चेकिंग होती है। डेढ़ नंबर यहाँ मिले, तीन नंबर यहाँ, तो क्वेश्चन नंबर थ्री के ए पार्ट में टू मिला है, बी पार्ट में थ्री, टोटल नंबर फाइव। अब ये देखो ए पार्ट में टू, बी पार्ट में थ्री, टोटल फाइव, ठीक है। ये देखो टोटल फाइव, ठीक है। फिर answer to question number five का ए है, ऐसे प्रेजेंटेशन देनी है आपको, ठीक है। अब गलत है वो चीज़ अलग बात है, लेकिन प्रेजेंटेशन आपको ऐसे ही देनी है। फिर हम आ जाते हैं रीज़न फॉर ईच रीज़न दे रखा है, ये कौन सा क्वेश्चन है, आ, इसी का है, ठीक है, वर्किंग नोट है मेरे ख्याल से। फिर answer to question number five का बी, ठीक है, फाइव का बी एक बार क्वेश्चन देख लेता हूँ मैं कौन सा है, हम्म, फाइव का बी, ठीक है। चलो ठीक है, इसमें तो कैरी फॉरवर्ड लॉस का बताना है, सेटअप वगैरह का, ठीक है, सेटअप एंड कैरी फॉरवर्ड का है। तो ये पॉइंट्स है वगैरह वगैरह, जो जो चीज़ें ठीक है उसमें पूरे मार्क्स मिले हैं, जो चीज़ गलत है उसमें नहीं मिले, ठीक है। कितने आधे नंबर मिले, तो पांचवें में देखो ए पार्ट में दो मिले हैं, ठीक है, ये देखो ए पार्ट में दो मिले हैं, बी पार्ट में आधे मिले हैं, ढाई नंबर मिले हैं, वही यहाँ पे दिखाया होगा। ये देखो दो और आधा कितना होगा, टू पॉइंट फाइव, ठीक है। अब टू पॉइंट फाइव को इसने कैसे लिया, देखो sixteen plus four twenty, twenty five, thirty, ठीक है, thirty two point five, thirty three point five, next, ठीक है, और थर्टी फोर, ठीक है, राउंडिंग ऑफ करके दिया है, ठीक है। तो आंसर टू, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का ए, ठीक है, ये फोर का ए है कैपिटल गेन का, कैपिटल गेन में बच्चे ने इतना अटेम्प्ट किया, एक नंबर मिला उसको, ठीक है, इत-, इतना भी लिख दोगे आपको एक नंबर मिल रहा है इस हिसाब से, ये देखो। और क्वेश्चन है ये फोर्थ का बी, फोर्थ के बी में आपको क्या दे रखा है, एक बार क्वेश्चन पढ़ लें। फोर्थ का बी है चैप्टर सिक्स, यानी डिडक्शन का, डिडक्शन का बताना है, ठीक है। तो डिडक्शन में देखो ये जितनी चीज़ें ठीक है उस चीज़ के हिसाब से नंबर मिले हैं, two three four, four marks total मिले हैं यहाँ पे, ठीक है। तो answer to question number four, four का पहले का पार्ट में एक नंबर और दूसरे में चार, टोटल हमारे को कितने मिले, टोटल मिले पाँच, ठीक है। तो इसके बाद बस दैट्स इट। तो देखो, और लास्ट में चीज़ मतलब जो रफ मैं बोलता हूँ आप रफ लास्ट वाले पेज में कर सकते हो, ठीक है। तो दैट्स इट फॉर डीटी के पेपर के लिए बस इतना ही है, ठीक है। होप करता हूँ आपको ये चीज़ें काफ़ी समझ आई होगी, डीटी के पेपर में कैसे चेकिंग होती है, ये सब चीज़ें आपको समझ आया होगा कि कैसे क्या होता है, ठीक है। तो दैट्स इट. अब इसके बाद uh, दूसरे पर्टिकुलर कोई सब्जेक्ट के ऊपर मैं वीडियो लेके आऊँगा। टिल then अगर आप चैनल पर नए हो तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।